सबसे पहले तिसमें डाल देंगे जीरा, सर्सों, करी पत्ता, अगर पाल देंगे तमाकर, तुबारिश कपे विए कर्बूज को उसे डाल देंगे, अच्छे से थोड़ी देर हम ऐसी पकने देंगे, उसके बाद इसमें हम डालेंगे मसाले, स्वाद अनुसार मिर्च पाउडर डाल देंगे, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, और अब डाल देंगे इसमें गरम मसाला, और इसके बाद स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे, यह अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और इसे ड़कर पकाएंगे तो यह देखिए हमारे जो सब्जी है दस मिनट में बनके तयार हो गई है यह बहुत ही टेस्टी लगती है इस तरह से आप पी ट्राय कर सकते है यह है राइन के मासम लाइन के माहान जी और आप सब बहुत हर्दिक सिब कामनाएं आप सब लोग भी दर्शन कीजिएगा मासम ल तो अफिजा के अनुसार हमारा यह नया वर्स चालू हो किया है और नौरात्री भी चल रही है तो नौरात्री के पहले टिनके आप सब को बहुत-बहुत-बहुत सुपकामना है हम लोगा शमलाई मंदिर गए थे आज वहां से आगये हैं मंदिर से बापिस आगये मासमलाई माता के दर्शन करके और आके देखके अपी हम लोग पी रहे हैं चाये जबी हम लोग आया है मंदिर से मंदिर काय पुए थे और बहुत ही ज्यादा अच्छा लगा और जश्ट अपी हम लोग आया है जो बैस आके ये चाये वाई पीएंगे अभी